बॉलीवुड में esha deol ने काफी लंबे समय तक राज भले ना किया हो, लेकिन esha deol का नाम हमेशा ही धूम फिल्म की एक ऐसी एक्ट्रेस के तौर पर चर्चा में आता है जिन्होंने लोगों को हैरान कर दिया था अपने बेहद ही सिजलिंग अवतार से। ईशा अपनी मासूमियत से लेकर अपनी खूबसूरती, डार्लिंग फिल्म में घोस्ट के रोल से लेकर धूम में स्टंट वाली एक्ट्रेस के तौर पर भी राज कर चुकी हैं। लेकिन esha deol आज जिस तरह से अपनी मैरिड लाइफ एंजॉय कर रही हैं, वाकई में काबिले तारीफ है। नमस्कार, देख रहे हैं आप Next9news। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। मैं आपकी होस्ट तृप्ति आज लेकर आई हूँ ये खास प्रोग्राम आप सभी की चहेती esha deol को लेकर। esha deol ने हाल ही में अपना मैरिज एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया अपने हस्बैंड भारत तख्तानी के साथ, और शायद आपको मालूम ना हो लेकिन esha deol अपने मैरिज एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करते हुए दो बार मां बनने के बाद, अपनी बेटी मियारा को जन्म देने के बाद हस्बैंड को लेकर इतनी खुश नजर आई कि उनके रिश्ते की सारी सच्चाई सामने आ गई। जी हाँ, कैसे इनकी मोहब्बत काफी ज्यादा करीब इन्हें लेकर आई और इनकी शादी एक मशहूर बिजनेसमैन से एक्ट्रेस की शादी सबको चौंका गई थी, लेकिन इस शादी में धर्मेंद्र और हेमा दोनों काफी इमोशनल नजर आए थे। esha deol की शादी के बारे में आपको मालूम हो ना हो, लेकिन esha deol की शादी बेहद खूबसूरत थी। सातवीं सालगिरह पर कैसे esha deol के सगाई से लेकर उनकी शादी समारोह की तमाम तस्वीरें वायरल हो रही है, लेकिन esha deol के सातवीं शादी के सालगिरह पर एक बड़ा राज खुला कि राज है कि दोनों भारत तख्तानी और esha deol की जो मैरिज लाइफ है, इसकी शुरुआत बड़ी ही अलग हुई थी, बड़ी ही अजीब थी इनकी कहानी, जिनकी कहानी कभी प्यार मोहब्बत नहीं बल्कि लड़ाई और झगड़े से शुरू हुई थी। जी हाँ, आज हम आपको बताएंगे ईशा और भारत की मोहब्बत से जुड़ी वो बात। जी हाँ, सबसे पहले आप सभी का स्वागत करते हुए शो में मैं आपकी होस्ट तृप्ति आपको ये बता दूं कि ईशा भारत तख्तानी के साथ अपनी लाइफस्टाइल फिल्मी पर्दे से हटकर खूब इंजॉय करती हैं और उनकी फैमिली एक ऐसी फैमिली है जिसका सपोर्ट हेमा और धर्मेंद्र दोनों ही करते हैं। अक्सर देखा होगा आपने इनके फंक्शंस में हेमा को तो खास तौर पर शरीक होते देखा ही जाता है। अपनी बेटी से गहरा लगाव रखने वाली हेमा मालिनी अपने दामाद को भी उतना ही प्यार करती है। कई बॉलीवुड फंक्शंस में भारत तख्तानी ईशा के साथ नजर आए तो कई बॉलीवुड फंक्शंस में अपनी सासू माँ हेमा को लेकर भी भारत पहुंच जाते हैं। फिल्मों से हमेशा दूरी बनाने वाले भारत तख्तानी ईशा के दिल पे, esha deol के दिल पर राज करने वाले कैसे ऐसे शख्स है जिन्होंने कभी भी अपनी मैरिटल लाइफ में किसी की भी नज़र लगने की कोशिशों को कायम नहीं होने दिया। आज हम आपको बताएंगे कैसे इनकी मोहब्बत शुरू हुई थी, कैसे पहली मुलाकात जो जिसे लेकर ये कहा जाता है कि इनकी कहानी जो शुरू हुई थी थप्पड़ों से शुरू हुई थी। इनकी लव स्टोरी भी बड़ी ही अजीब है, लेकिन शायद आपको मालूम होना हो, लेकिन esha deol ने हाल ही में एक पोस्ट भी शेयर किया था भारत तख्तानी को लेकर इंस्टाग्राम पर। लिखा उन्होंने, as we hold on into each other over so tight through eternity, happy anniversary to us. Bharat Takhtani को टैग कर उन्होंने ग्रेटिट्यूड के साथ हाथ जोड़ कर ये लिखा। साल 2004 से लेकर साल 2011 तक ईशा ने 23 फिल्में की, आपको मालूम हो, लेकिन साल 2012 में इनकी शादी हुई भारत तख्तानी के साथ। इससे पहले इनकी रिलेशनशिप के बारे में बे-, बेहद कम लोगों को पता था, इसलिए क्योंकि ये अपने प्राइवेट लाइफ को कभी भी पब्लिकली सामने नहीं आने देते थे। लेकिन इनकी जब शादी हुई तो बड़ी ही धूमधाम के साथ हुई। इस शादी में मीडिया को भी आने की इजाज़त दी गई थी और वहाँ पर ईशा बेहद सुंदर लग रही थी। आज हम आपको बताना चाहेंगे कि esha deol, जिनकी शादी 29 जून की तारीख को साल 2012 में हुई थी, वो शादी भारत तख्तानी के साथ जो हुई उसमें मर्जी धर्मेंद्र और हेमा दोनों की थी, लेकिन इनकी मोहब्बत का अंदाज़ा इन्हें भी नहीं था। शायद आपको मालूम होना हो, लेकिन भारत तख्तानी को esha deol ने 13 साल की उम्र में ही दिल दे दिया था। जी हाँ, काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली बात है कि सिर्फ 13 साल की उम्र में ईशा भारत तख्तानी को दिल दे बैठी थी। जी हाँ, इसे कहा जा सकता है कि बचपन का इनका प्यार है जिसे लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया। ऐसी भी खबरें तमाम आई थी कि esha deol जब भारत ने उनका हाथ पकड़ा था तो ईशा ने उन्हें थप्पड़ मारा था। जी हाँ, इसका खुलासा खुद esha deol ने बताया था। तब वो काफ़ी छोटी नाहोश थी जब उनका रिश्ता पहली बार सामने आया, लेकिन तब दोनों ही दोस्ती थे, दोस्ती में थे और इसके बाद ये प्यार हुआ, ये लगाव गहरा रिश्ता बनाता गया, जिसके बाद इनकी मोहब्बत और फिर शादी में तब्दील हुई इनकी कहानी। ऐसे ही चलती रही इनके रिश्ते की लंबी शुरुआत और लंबी पारी आगे बढ़ती रही और इनका रिश्ता मजबूत होता गया। तो जाना आपने ईशा और भारत तख्तानी की मोहब्बत की पहली शुरुआत कैसी थी। ऐसे ही हम आपके बीच लेकर आएंगे खास कहानियां बॉलीवुड टाउन से जुड़ी हुई। फिलहाल आपसे लेते हैं यहीं पर इजाजत। देखते रहे Next9news। नमस्कार।